हेलो एवरीवन, सो आज हम देखने वाले one of the most important topic of environment and ecology, वो है geoengineering, जिसको क्लाइमेट इंजीनियरिंग भी कहते हैं। ये one of the most important pillar जो हमने environment and ecology के देखे थे, टोटल 10 पिलर्स, उसमें से पहला पिलर जो है climate change, तो उसी में से geoengineering टॉपिक हम कह सकते हैं। बट इसमें काफ़ी करंट अफेयर्स होता है, तो इसको मैं 9 पिलर से भी कनेक्ट करूंगा, जो कि current affairs of climate change हम ऐसा देखेंगे इस टॉपिक को, क्योंकि हमेशा कुछ ना कुछ geoengineering में नए नए मेथड्स आए हैं और उनके रिलेटेड काफ़ी सारे PYQs भी हम आगे देखने वाले। 4 से 5 क्वेश्चन लास्ट 3-4 साल में आए हैं। एनीवे, मैंने आपको सबको पहले भी बताया था कि सभी PYQs देखते रहो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखो, सो that आपको सभी जो मेजर टॉपिक्स है उनमें कैसे अप्रोच करना है, कहाँ से कैसे क्वेश्चन आएंगे वो समझ में आएगा। Otherwise it's like a sailing in the ocean without navigation, ऐसा हो जाएगा, कहाँ घूम जाओगे पता नहीं चलेगा। सिर्फ प्रिपरेशन चल रहा है, मेहनत कर रहे हो, बट उसके रिजल्ट्स बहुत कम दिखेंगे। इसलिए प्लीज़ सभी को ये ब्रह्मास्त्र जो है PYQ, तो उसको थोड़ा ध्यान में रखना है और एग्जाम से पहले उसको अच्छे से पढ़ के जाओ। इवन तो हमने अभी जो बाकी पिलर्स है उसमें से पांचवा जो पिलर है जिसमें एक्ट्स एंड पॉलिसीज, मैंने ऑलमोस्ट 9 to 10 acts अभी तक पूरे एनवायरनमेंट रिलेटेड कवर किए हैं, वो अगर अभी तक नहीं देखे तो प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर देख लेना। तो चलिए टॉपिक पे आते हैं कि जो आज का टॉपिक है geoengineering क्या है, एग्जैक्टली क्लाइमेट इंजीनियरिंग क्या है। तो देखो, वर्ल्ड में हम देख रहे हैं climate change बहुत होते जा रहा है, CO2 emission होगा या solar radiation इंसोलेशन इतना ज़्यादा बढ़ते जा रहा है, जिससे you know that global warming बहुत ज़्यादा होता है, राइट। और इवन अब देख रहे हैं हम जैसे कि लास्ट ईयर होगा, 2019 होगा, ये one of the most heat stress years रहे हैं, या फिर जहाँ पे मतलब हम देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा global warming भी देखा जा रहा है। तो इसी को किस तरीके से रोका जाए, solar radiations को कैसे कम किया जाए, और दूसरा है कि CO2 कैसे हम कम कर सकते हैं और जिससे हमारी अर्थ कहीं ना कहीं कूल हो सकती है या global warming को हम लिमिट कर पाए। तो इसी को हम कहते हैं geoengineering, जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट एंड कुछ ऐसे तरीके, कुछ ऐसी मेथड्स कि जिससे हम solar radiation को लिमिट करें, प्लस जो CO2 emission हो रहा है या CO2 emission बहुत ज़्यादा हो चुका है उसको कैसे लिमिट करें। तो इनमें शुरू करने से पहले थोड़ा हम PYQ देख लेते हैं कि कौन से कौन से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इस टॉपिक पे रहे हैं, जो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली रहे। तो देख ले, तो सामने आपके क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन 2023, जिसमें दिया था उन्होंने spreading finely ground basalt rock on farmlands extensively increasing the alkalinity of ocean, ऐसा कुछ है। Capturing carbon dioxide release by the various industries, like this option. Okay, तो हम ये सब आगे देखेंगे तब समझ में आ जाएगा। बट हाँ, ये कार्बन कैप्चर की या सिक्वेस्ट्रेशन की geoengineering मेथड, मतलब नेचुरली तो होता है देखो जो फॉरेस्ट होता है उससे, बट हम आर्टिफिशियली या जो साइंटिफिकली हम कैसे कर सकते हैं, इस पे ये क्वेश्चन रहा था, जिसका all of the above answer था, सी ऑप्शन था। और एक क्वेश्चन था देखो 2018 में, जो Cirrus Cloud Thinning के बारे में था, मतलब there are lot of clouds, you know that, अलग अलग प्रकार के जो ज्योग्राफी में आप देख सकते हो, सीरस है, क्यूमुलोनिम्बस है, निम्बस है।
या अल्टोस्ट्रेटस, अल्टोक्यूमुलस भी होता है। बट उसमें से ये सीरस कहाँ है वो तो चलो आप ज्योग्राफी में पढ़ लोगे, बट किसको थीन करना है और किसको नहीं करना है, कुछ भी उससे खिलवाड़ करने की ज़रूरत नहीं, तो ये सारा आपको यहाँ पे अगेन एनवायरमेंटल कनेक्शन में समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली ये Cirrus Cloud Thinning क्यों किया जाएगा वो सब हम आगे देखने ही वाले हैं, अभी टॉपिक में आने ही वाला है। Then next है कि बायोचर एक मेथड है, वो भी कहीं ना कहीं geoengineering से हम इंटरलिंक कर सकते हैं, उस पर भी एक क्वेश्चन था। तो ये सभी क्वेश्चन हम फिर से लास्ट में देखेंगे, आप सभी इसको पूरे सेशन को एंड तक देखो सो that आप इसको आंसर कर पाओगे परफेक्टली। ओके, तो शुरू करते हैं। बाकी टेलीग्राम चैनल हमारा देख लेना, Sumit sir notes Telegram channel है, वहाँ पे आपको सभी लेक्चर्स के जो लिंक्स वगैरह है वो वहाँ पे मिलेंगे, कुछ पीडीएफ्स भी वहाँ पे शेयर किए जाएंगे। बाकी Unacademy पे ऐप पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे भी अभी हमारी न्यू सीरीज चल रही है PYQ की, थीम वाइज PYQ हम डेली मॉर्निंग 9 AM को शुरू कर चुके हैं, राइट। तो चलो देखते हैं फिर geoengineering क्या है। तो देखो अलग अलग मेथड जिससे हमें ये CO2 को लिमिट करना है, कार्बन डाइऑक्साइड जो एनवायरनमेंट में बढ़ चुका है, फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग है कि जो global warming हो रहा है उस पर टारगेट करना है। तो इन geoengineering में हम देख सकते हैं कि सबसे फर्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा CO2 removal, कि कार्बन डाइऑक्साइड को हमें कैसे एनवायरनमेंट से रिमूव करना है सो that global warming को हम ट्रैप कर पाए। सेकंड है कि solar radiation को कैसे मैनेज करें, कि जो solar radiation बहुत इंटेंसिफाइडली हमारे अर्थ सरफेस पे आता है तो उसको कैसे लिमिट करें, मतलब ऊपर के ऊपर ही हम कैसे लिमिट करें, उसके अलग अलग और मेथड्स है। Then ocean geoengineering, जिसमें global warming ओशन में कैसे कम करें, या मरीन heat waves भी अभी क्रिएट होते जा रहे हैं, ओशन वार्म होते जा रहे हैं, उसको कैसे लिमिट करें, या ओशन को as a CO2 sink भी कैसे हम क्रिएट करें। उसके बाद chemical use in geoengineering, कौन से केमिकल यूज किए जाते हैं, शायद वो क्वेश्चन बन सकता है, वो भी हम आगे देखेंगे। अब सबसे पहला टॉपिक हम इसमें कवर कर रहे हैं CO2 removal. और CO2 removal में क्या क्या आ सकता है, तो फर्स्ट है देखो बायोचर, जिस पर हमने अभी क्वेश्चन देखा था। सेकंड है bioenergy with carbon capture and storage. तीसरा है direct air capture and carbon storage. Then fourth है Mineral Storage एंड फिफ्थ है Enhance weathering. तो ये सब क्या है, इनसे कैसे CO2 remove होगा, तो देखते हैं। पहला है बायोचर। तो बायोचर मतलब क्या है कि जो बायोमास हम बर्न करते हैं उसका जो रेसिड्यू है, या कोई भी मतलब जैसे वुड का पार्टिकल हो गया, वुड्स हो गए, या एनी बायोटिक मटेरियल, तो जिनको हम बर्न करने के बाद उसका रेसिड्यू जो बचता है, हाई कार्बन जिसमें कंटेंट होता है, फाइन ग्रेन होता है, एंड ये जो ऐश वगैरह बचेगी तो हम इसको यूज़ कर सकते हैं सॉइल के साथ, जिससे सॉइल में एक न्यूट्रलिटी भी जो है न्यूट्रिशनल वैल्यूज़ है वो सॉइल में ऐड होते हैं और ये क्रॉप्स के लिए भी अच्छा माना जाता है। और दूसरी बात है कि इसमें CO2 yes sink भी पॉसिबली होता है। तो इसी को हम कहते हैं बायोचर, जिस पे क्वेश्चन था देखो। तो biochar can be use as a part of growing medium with vertical farming, कि जिसमें हम मतलब जहाँ पे सॉइललेस एग्रीकल्चर है उसमें भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं। When biochar is a part of the growing medium, it promotes the growth of nitrogen fixing micro organism, and biochar is a part of growing medium, it enables the growing medium to retain water. Yes, तो इससे पानी भी जो लॉन्ग टाइम तक होल्ड करने के चांसेस है वो बढ़ जाते हैं। तो इसमें all of the above is correct answer है। तो देखो, तो ये सारे इसके बेनिफिट्स है। एग्रीकल्चर में हम काफ़ी बेनिफिट्स देखते हैं, but not only in agriculture, but इसका फ़ायदा हमें कहाँ पे होता है, तो ये CO2 sink में भी कहीं ना कहीं मदद करता है। एनीवेज, और एक क्वेश्चन था देखो जो थोड़ा इनडायरेक्टली यहाँ से कनेक्टेड है, स्प्रेडिंग फाइनली ग्राउंड बसाल्ट, 2023 का क्वेश्चन है, ऑन फार्मलैंड एक्सटेंसिवली। तो इससे क्या होता है देखो, जितना बसाल्टिक यहाँ पे स्प्रेडिंग करते हो तो उतना इसमें देख सकते हो आप कि डिजॉल्व CO2 level बढ़ जाता है, मतलब CO2 जो सिंक है वो यहाँ पे इंक्रीज हो जाता है। Increasing alkalinity by ocean by adding lime, ये सब हम आगे देखेंगे स्टेटमेंट्स में, बट हाँ फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ तो सही है, बाकी भी दोनों भी सही है वैसे तो, बट हम ये आगे जैसे टॉपिक आएगा उसको मैं हाईलाइट कर दूंगा। तो नेक्स्ट है देखो, अब हमने देखा biochar carbon rich charcoal form burnt crops added to the soil, जिससे वाटर होल्डिंग बढ़ेगा, वाटर कंजर्वेशन भी होगा, और दूसरा है कि यहाँ पे CO2 sink को भी मदद हो सकती है। ओके, मतलब CO2 capture हम एनीवे एग्रीकल्चर फील्ड में कर पा रहे हैं। अब आते हैं देखो इसमें अदर बेनिफिट्स में, जैसे कार्बन निगेटिव एनर्जी होगी, रिड्यूस ओडर, इसके लिए भी कभी कभी वो यूज़ किया जाता है जिससे वो ह्यूमिडिटी कैप्चर करेगा जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा वार्म एरियाज है। Reduce methane in soil emission, okay, improve soil tilth होगा, इंप्रूव सॉइल फर्टिलिटी। तो ये अदर भी बेनिफिट आपको पता होना चाहिए, because question भी उसी प्रकार से which of the following is perfectly match with the biochar. तो ये बेनिफिट्स भी सभी को नोट डाउन करना है कि increase soil carbon, then decrease nutrient run off, then carbon capture, reduce this nitrous oxide soil emission, है ना। तो ये सारे बेनिफिट्स यहाँ पे आपको देखने को मिले। Anyways, so this is all about biochar and which is definitely इसका फर्टिलाइजर्स को भी यूज़ जो है वो डेफिनेटली हम इसमें कम कर सकते हैं। तो देख लेना फाइनली क्या है फिर आंसर। बायोचर में क्या क्या आता है डिटेल देख लो। climate change के लिए बेनिफिट है देखो। सेकंड है वाटर, वेस्ट वाटर मैनेजमेंट, मतलब वाटर कंजर्वेशन, सॉइल की हेल्थ भी इंप्रूव हो रही है, एंड बायोमास एनर्जी जो यहाँ पे हम देख रहे हैं। इवन पोल्यूशन भी कम होगा क्योंकि जितना पार्टिकल हम बर्न करते हैं तो वो बायोमास जो है वो अगर एनवायरनमेंट में सस्पेंडेड पार्टिकल हुआ तो उससे पोल्यूशन हो सकता है। तो इसलिए हम इस बायोचर को क्या कर रहे हैं, सॉइल में सेटल कर रहे हैं। Okay, so that is the most important for biochar. चलो नेक्स्ट है फिर bioenergy with carbon capture and storage. तो the process of extracting bioenergy from biomass And capturing storing the carbon thereby removing it from the atmosphere. आप सीधा यहाँ पे समझ पा रहे हो कि देखो जहाँ पे भी बायोमास बर्न हो रहा है या फिर हम अब क्या कर रहे हैं, देखो ये फॉर एग्जांपल एक फॉरेस्ट है, बायोलॉजिकल CO2 sequestration हम करना है, तो जैसे ये फॉरेस्ट अब ये नष्ट होते जाएगा या फिर जब भी कोई भी बायोमास हमें अगर बर्न करना है तो हम क्या करेंगे, उस वुडी बायोमास को यहाँ पे जैसे एक एनक्लोज इंडस्ट्री में उसको बर्न करेंगे, प्रोवाइड करेंगे heat, power and hydrogen etcetera. इससे हम हीट भी जनरेट करेंगे। बेसिकली थर्मल पावर प्लांट जिस प्रकार से रन करता है उस प्रकार का समझ लो ये एक यूनिट है। तो इससे हमें क्या मिलेगा, एनर्जी भी मिलेगी यहाँ पे, या बेसिकली ग्रे हाइड्रोजन में मिल सकता है या फिर इलेक्ट्रिसिटी पावर मिलेगा, राइट। फिर इससे जो हमने CO2 capture किया है वो CO2 capture करके हम कहाँ इनपुट कर रहे हैं, तो यस, जो डीप सलाइन एरियाज हो गए, एक्विफायर्स हो गए, रिजर्वायर्स हो गए, या जो चॉक लाइमस्टोन टोपोग्राफी, या फिर हम कह सकते हैं कि जो फ्रैक्चर्स होते हैं रॉक के अंदर, तो वहां पे हम इसको क्या कर रहे हैं, स्टोरेज कर रहे हैं, सो that ये बाहर एनवायरनमेंट में या atmosphere में CO2 release ना हो। उसको हम कहाँ सिक्वेस्ट्रेट कर रहे हैं, तो directly below the surface. So now <clears throat> इसी को हम क्या कहेंगे कि हमने कार्बन को कैप्चर किया। एक तो पहली बात तो हमने बायो एनर्जी ली यहाँ से, इससे हमें इलेक्ट्रिसिटी पावर एनर्जी भी मिली, फर्स्ट थिंग। सेकेंड थिंग, हमने यहाँ से जो कार्बन निकला वो सीधा सिक्वेस्ट्रेट कर दिया बिलो the surface. तो इसी को सिंपली कहते हैं bioenergy with carbon capture and storage. इस प्रकार से भी आप देख सकते हो इसको कि biomass energy crop residue waste जो भी कलेक्ट होगा तो वो CO2 इससे जो निकलने वाला है वो कैप्चर कर दिया हमने एंड डीप जियोलॉजिकल फॉर्मेशंस में इसको सिक्वेस्ट्रेट कर दिया। इवन ओशन के अंदर भी हम जो डिफरेंट ऑयल रिफाइनरीज में या जो डीप सलाइन फॉर्मेशंस होते हैं वहाँ पे भी हम इसको सिक्वेस्ट्रेट कर सकते हैं। एंड जो यहाँ से फिर हमें क्या मिलेगा, मतलब इसको बर्न करके और क्या फ़ायदा होगा, तो ऑब्वियसली इसको बर्न करोगे तो फ़ायदा यह है कि हम इसमें bioenergy combustion, biofuel conversion, industry, heating या ट्रांसपोर्ट पावर सेक्टर में हम इसको यूज़ कर सकते हैं। बस इतना ही कि इसमें CO2 को इमिट नहीं होने देना है, that's all. You can see this, like जैसे हमने फॉरेस्ट हार्वेस्ट किया, उसको बायोमास बर्निंग पावर प्लांट में यूज़ किया, फिर जो CO2 निकला उसको सिक्वेस्ट्रेट करके यस कार्बोनेटेड वाटर भी हम क्रिएट कर सकते हैं और उसको स्टोरेज कर सकते हैं, क्योंकि you know that H2O की अगर CO2 से रिएक्शन होती है तो it creates acidic water या कार्बोनेटेड वाटर बेसिकली। हाँ, इसके कुछ निगेटिव भी माने जा रहे हैं, बट अगर ये लिमिट में करें, सस्टेनेबली करें, तो इसके ज़्यादा निगेटिव इम्पैक्ट नहीं होंगे। तो ये रॉक में सिक्वेस्ट्रेट हम कर सकते हैं। बाकी फ़ायदा तो यही है कि अगेन वही मैं बता रहा हूँ कि पावर जनरेशन में इसका बेनिफिट होगा। तो इसी को कहते हैं बायो एनर्जी, जो हमें इलेक्ट्रिसिटी दे रहा है, वो किया with capture and carbon sequestration, with capture and carbon sequestration, ठीक है। तो ये हो गया दो मेथड्स। नेक्स्ट मेथड पे जाते हैं, direct air capture and carbon storage. इस पे देखो एक थर्ड स्टेटमेंट है 2023 का, capturing carbon dioxide release by various industries and pumping it into abandoned subterranean mines, जिसकी अभी हम बात कर रहे थे, in the form of carbonated water. तो क्या ये स्टेटमेंट सही आएगा? यस, यही हमने अभी जस्ट देखा, कार्बोनेटेड वाटर में हम इसको बेसिकली स्टोर कर रहे हैं, मतलब वाटर और CO2 को सिक्वेस्ट्रेट करके। क्या ये कार्बन कैप्चर सिक्वेस्ट्रेशन की मेथड है? तो डेफिनेटली यस। तो थर्ड स्टेटमेंट is correct. पहला भी हमने देखा वो करेक्ट था, ये सेकंड स्टेटमेंट भी आगे आएगा ओशन जब हम देखेंगे तब। तो देखो direct air capture and carbon storage लगभग वही है जैसे अभी हमने देखा, बस इसमें इतना फ़र्क है कि यहाँ पे बायो एनर्जी का कोई रिलेशन नहीं है। ओवरऑल नॉर्मल इंडस्ट्री की बात चल रही है जहाँ पे कोल यूज़ किया जा रहा है, for example thermal power plant है या कोई आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री है या कोई भी इंडस्ट्री जहाँ से CO2 निकल रहा है या बेसिकली जहाँ से इमिशन हो रहा है, तो उसको हम डायरेक्ट एनवायरनमेंट में जाने से अच्छा है वो पोल्यूशन को ट्रैप करे, कैप्चर करे एंड उसको सेम तरीके से जो डीप सलाइन फॉर्मेशंस है या सबटेरियन माइंस है जो माइंस एक्सट्रैक्ट कर चुके हैं वहाँ पे हम उसको स्टोर करेंगे। That's all. Okay, different देखो, सच सीमेंट फैक्ट्री है, बायोमास पावर प्लांट है या आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज है, उसमें हम इसको यूटिलाइज भी, मतलब बेसिकली ये मेथड अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद इसका विंड गैस भी कुछ बन सकता है, जैसे विंड गैस आज हो सके तो इसको देख लो, विंड गैस क्या होता है। ओके, तो ये भी हम कुछ बना सकते हैं। बाकी तो हमने देखा इस प्रकार से डायरेक्ट एयर, बस इसमें दोनों में एक ही माइनर फर्क है, bioenergy and direct air capture. मतलब यहाँ पे बायो एनर्जी हमारा मेन पर्पज है कि हम एक्चुअली इंटेंशनली बर्न कर रहे हैं, और यहाँ पे क्या है तो यहाँ पे इंडस्ट्री को टारगेट कर रहे हैं। Then mineral storage देखो, <clears throat> तो rocks are accumulated carbon over the time from rain water through a process called geochemical weathering. तो जियोकेमिकल वेदरिंग में हम इसको यूज़ करेंगे। बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, एक्विफायर्स हो गए या फिर जो मिनरल के डीप मिनरल स्टोरेज है वहाँ पे हम इसको एक प्रकार से सिक्वेस्ट्रेट करेंगे। तो carbon dioxide needs to be injected with water by storing carbon dioxide in minerals. जैसे मैंने कहा ना, जो मिनरल्स या माइंस वगैरह हो गए तो वहाँ पे हम इसको सिक्वेस्ट्रेट करेंगे। And the carbon dioxide is converted into stable state that's difficult to convert back to carbon green house gas form, right. मतलब बेसिकली वो फिर अब यहाँ से बाहर नहीं निकलेगा, या फिर हम कह रहे हैं ना कि जहाँ पे इमिशन बेसिकली नहीं होगा उसका, तो हम क्या कर रहे हैं, इसी CO2 को वाटर के साथ कार्बोनेटेड वाटर हम क्रिएट करेंगे या फिर इसको वाटर के साथ सिक्वेस्ट्रेट करके डीप सलाइन फॉर्मेशन में हम सेट कर देंगे, जिससे अब ये एनवायरनमेंट में बाहर नहीं निकलेगा, वो स्टोर रहेगा विद that carbonated water. तो उसको कहते हैं mineral storage. You can see this.
जैसे CO2 cycle है, residue from different production and then CO2 जहाँ पे रिलीज होगा तो वो हम कहीं ना कहीं मिनरल में ही सेट उसको करेंगे, राइट। नेक्स्ट है Enhance weathering. तो वेदरिंग में क्या है देखो, enhance weathering, so it a process that aims to accelerate the natural weathering by spreading finely ground silicate rocks such as basalt. और यही था UPSC का 2023 prelims का क्वेश्चन। तो accelerate the natural weathering by spreading finely ground silicate, मतलब सिलिकेट हो गए, सिलिकेट रॉक होगा या बसाल्ट, बसाल्ट जिसको हम रॉक कहते हैं, तो वही हम क्या कर रहे हैं देखो यहाँ पे स्प्रेड कर रहे हैं। तो मिनरल are, मतलब बेसिकली यहाँ पे देखो mineral dust is spread on the field and carbon dioxide is absorbed in minerals get weathered. मतलब जो वेदरिंग होगा इसमें देखो कि जो हमने फाइन क्रश मिनरल लेके आ गए या बसाल्ट या सिलिकेट्स लेके आ गए, और वो हमने जो वेस्ट लैंड है या एग्रीकल्चर लैंड है वहाँ पे हमने इसको स्प्रेड कर दिया इस बसाल्टिक पार्ट को। और जैसे ये बसाल्टिक या सिलिकेट्स को हम स्प्रेड करेंगे, फाइनली वो कहीं ना कभी ना कभी रेनफॉल वगैरह के थ्रू से वॉश आउट हो गए into the rivers and the ocean and storing carbon dioxide. वो एक प्रकार से कार्बन डाइऑक्साइड स्टोर कर पाएंगे। तो ये भी एक कहीं ना कहीं मेथड है जो हम कह सकते हैं remove the CO2 from the atmosphere permanently storing it into the carbonate mineral और ओशन अल्कलिनिटी, मतलब काइंड ऑफ रिवर वाटर या लेक या फिर ओशन में इसको हम ये कह सकते हैं स्टोर करेंगे। And even it also slows ocean acidification है ना, मतलब इसमें ओशन एसिडिफिकेशन भी कम होगा क्योंकि जो एक्स्ट्रा एडिशनल CO2 बाहर से आ रहा है वो कहीं ना कहीं रोका जाएगा। मतलब एक नेचुरल हम वेदरिंग प्रोसेस में इसको लेके जाएंगे। वेदरिंग मतलब वही कि रॉक पे फ्रैगमेंट्स होना, रॉक टूटना, तो एक प्रकार से हम ये आर्टिफिशियली वेदर कर रहे हैं, एनहांसिंग कर रहे हैं वेदरिंग का। ओके, सो जिसमें ये रॉक्स में CO2 फिर कैप्चर होगा, यही वाटर में निकल जाएगा। So you can see this again, spreading finely grounded silicate rock such as basalt and mineral are washed into the rivers, the ocean storing carbon dioxide. And finally इससे क्या होगा, ओशन एसिडिफिकेशन भी कम होगा एंड ओवरऑल global warming भी कम होगा फ्रॉम the atmosphere. तो देखो अब ये हो गया पूरे CO2 removal के method, biochar, bio energy cap या bioenergy with carbon capture, direct air capture and carbon storage, सभी सबटेरियन माइंस में हमने देखा। Mineral storage वो भी हमने देखा कि मिनरल्स के माइंस या वहाँ पे कैसे हम स्टोर कर सकते हैं कार्बोनेटेड वाटर के साथ, एंड एनहांस वेदरिंग जिसमें बसाल्ट का रोल हमने इंपॉर्टेंट बसाल्ट का रोल देखा है। तो बसाल्ट एंड सिलिकेट्स, इनका वेदरिंग इंक्रीज करके हम उसको कैसे कार्बोनेटेड वाटर में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब नेक्स्ट है देखो solar radiation management, marine cloud brightening इसमें है, mirror in the space, stratospheric aerosol injection, glacial stabilization है, Enhancing Albedo है, space reflected and there are lot of methods जो solar radiation management, but it is very costly, वो सब हम आगे देखेंगे। एक क्वेश्चन आया था देखो Cirrus Cloud Thinning टेक्निक क्या होती है। तो जैसे हम देखते हैं कि सीरस क्लाउड मतलब क्या है, जो सबसे टॉप क्लाउड होते हैं, सबसे हाई क्लाउड है, और जो एक फीदर लाइक होता है, जैसे जो बर्ड है उनका जो पंख होता है उसके एकदम स्कैटर्ड होता है, एकदम थिन क्लाउड होता है। तो इससे क्या होता है कि फिर सनलाइट ईजिली अंदर तक पेनिट्रेट हो पाती है। जैसे अभी क्यूमुलोनिम्बस है तो ये बहुत ही डेंस क्लाउड्स है, लो लाइंग क्लाउड्स है, इसलिए यहाँ पे सनलाइट उतना क्रॉस नहीं कर पाती। तो इसलिए इसको थिन या थिक या कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि यहाँ पे वैसे भी सनलाइट सरफेस पे आ ही नहीं रही है। बट हाँ, जहाँ से सनलाइट ईजिली पेनिट्रेट करती वो कौन है? Cirrus cloud. अब इसका होना नहीं होना वैसे भी इंपॉर्टेंट नहीं हो रहा है, क्योंकि देखो जब ये इनपुट तो अलाउ कर रहे हैं, मतलब यहाँ से जो सनलाइट है वो ईजिली पेनिट्रेट हो रही है, बट जब ये रिफ्लेक्ट बैक होगी उनको हम क्या कहते हैं? इंफ्रारेड वेव्स या लॉन्ग वेव्स। अब ये लॉन्ग वेव्स जो है वो ब्लॉक बैक नहीं होने चाहिए। ये जितने reflecting sunlight from the surface, जिसको हम टेरेस्ट्रियल सनलाइट कहते हैं, जो सरफेस से रिफ्लेक्ट होते हैं वो ईजिली रिफ्लेक्ट होने चाहिए। तो यहाँ से आ तो रहे, चलो ठीक है, बट ये वापस जब जा रहे तब ये क्लाउड्स के द्वारा वो ब्लॉक किए जाते हैं। तो यही प्रॉब्लम होता है, फिर यहाँ पे global warming बढ़ने के चांसेस होते हैं। तो इसलिए इसको सीधा थिन कर दें तो सबसे बेहतर होता है। जैसे हमने देखा, देखो ये ग्रे वाले क्लाउड कौन से, क्यूमुलोनिम्बस है। अब देखो यहाँ से सनलाइट आ ही नहीं रही तो फिर यहाँ पे अमाउंट ऑफ सनलाइट कम होगी, इसलिए रिफ्लेक्शन का तो कोई मैटर ही नहीं आता, उतना global warming के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं, क्योंकि सनलाइट आ ही नहीं रही यहाँ से। इसलिए इसको थिक करना है क्या? नो, याद रखना है क्यूमुलस क्लाउड्स वगैरह को थिन करने की ज़रूरत नहीं है, वो नेचुरली ब्लॉक कर ही रहे, ऊपर के ऊपर ही रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। तो हमें जो थिन करना है वो किसको करना है? सीरस क्लाउड्स को। Thinning high clouds to allow more heat to escape. तो ये हीट को एस्केप करना बहुत ज़रूरी है। ओके, तो इसलिए thinning of cirrus cloud is very very important, क्योंकि देखो यहाँ पे सनलाइट बहुत कम आ रही है, जो लो क्लाउड्स है जैसे क्यूमुलस क्लाउड्स है या निम्बस क्लाउड्स है, तो ऑलरेडी यहाँ से रिफ्लेक्शन काफ़ी अच्छा बन रहा है, बट यहाँ से देखो इनपुट या जो इनकमिंग solar radiation वो बहुत ज़्यादा है और ये भी ब्लॉक हो जाते हैं यहाँ पे, राइट। इसलिए इसको हमें थिन करना है, किसको? सीरस क्लाउड को थिन करना है, that's all. तो देख लो अब और एक क्वेश्चन था, देखो high clouds primarily reflect solar radiation. Okay, तो ये सही है क्या? रिफ्लेक्ट कर रहे हैं? नो, क्योंकि हमने देखा उल्टा ये तो आने दे रहे हैं। And cool the surface of the earth, definitely not, incorrect. उल्टा high clouds primarily allows solar radiation to come to the surface and low clouds have a high absorption of infrared radiation. No, ये भी गलत है, क्योंकि हमने देखा हाई क्लाउड्स जो रिफ्लेक्ट होते हैं टेरेस्ट्रियल सनरेज, तो उन क्लाउड्स के द्वारा, हाई क्लाउड्स के द्वारा उनको ब्लॉक किया जाता है। तो low clouds have high absorption, no, high clouds, यहाँ हाई क्लाउड्स होना चाहिए, ठीक है। तो देखो upsc ने अभी ये 2-3 साल पहले के कुछ क्वेश्चन सीरस क्लाउड थिनिंग हो या ये क्लाउड के बारे में हो, कहीं ना कहीं कंसेप्चुअल बेसिस पे पूछे, इसलिए आपके कंसेप्ट बहुत क्लियर होना ज़रूरी है।
तो याद रखें थिनिंग किसका होगा, जो सबसे टॉप पे है, स्कैटर्ड है, एकदम पतले वाले होते हैं, लेस डेंस होता है, तो उनको हम कहते हैं cirrus cloud. Which are this cloud? Cirrus cloud का थिनिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट। चलो तो नेक्स्ट है फिर <clears throat> marine cloud brightening क्या है। तो अब सीधी बात है देखो कि अभी हमने देखा कि ओशन के पास है ना, यहाँ पे अगर ज़्यादा क्लाउड्स हो गए, डेंस क्लाउड्स हो गए, तो ऑब्वियसली सनलाइट यहाँ पे पहुँच नहीं पाएगी, मतलब सनलाइट इस सी सरफेस पे कम पहुँचेगी, इसलिए ओशन वार्मिंग जो होते जा रहा है वो कहीं ना कहीं कम होगा। मानते कि ये बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट मेथड होगी या बहुत कॉस्टली मेथड होगी, अभी भी उतना ज़्यादा इसका इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रहा है, बट हाँ this is kind of कि इसमें और रिसर्च अगर कल जाके होता है तो ये one of the best method मानी जा सकती है, जिसमें हम आर्टिफिशियली यहाँ पे इवेपोरेशन क्रिएट कर रहे हैं, आर्टिफिशियल क्लाउड्स क्रिएट कर रहे हैं, और जिससे क्लाउड का कवर उस ओशन या सी के पास क्रिएट होगा। इससे दो फायदे हो गए कि एक तो solar radiation भी मैनेजमेंट हो रहा है और थोड़ा जो रेनफॉल है वो भी यहाँ पे एग्रीवेट हो सकता है। तो बेसिकली मेन पर्पस तो वही है कि मरीन क्लाउड ब्राइटनिंग, जिससे जो लो क्लाउड से वो बढ़ेंगे और वो ऊपर के ऊपर सनलाइट को रिफ्लेक्ट करेंगे, because you know that सबसे ज़्यादा सोलर रिफ्लेक्शन 27% Albedo जिसको हम कहते हैं सोलर रिफ्लेक्शन, वो होता है क्लाउड्स के द्वारा। तो हम इसलिए क्लाउड्स और क्रिएट करने की कोशिश करेंगे, इसको कहते हैं मरीन क्लाउड ब्राइटनिंग। थर्ड है मिरर्स इन the space ना, तो अब डायरेक्टली स्पेस में ही मिरर क्रिएट करो, जो हमारा डिफरेंट एटमॉस्फेरिक लेयर्स है, तो वहाँ पे अगर हमने मिरर्स काइंड ऑफ एक क्रिएट किया, अगर एक जिसको हम कहेंगे कि एक ऐसे ऑब्जेक्ट्स क्रिएट किए कि जो क्लाउड जैसे ही कुछ काम करेंगे, तो ऐसे ही स्पेस का मिररिंग करे, सो that कल जाके अगर सोलर फ्लेयर कुछ आता है या फिर इवन यूवी रेडिएशंस अगर बढ़ रहा है या फिर global warming बढ़ रहा है, तो साथ ही साथ देखो सिर्फ CO2 कम करना ये बहुत टाइम टेकिंग है, उसको रिवर्स करना बहुत टाइम टेकिंग है, बट हाँ तो तब तक हम इसको और एक साइमल्टेनियसली एक चला सकते हैं कि हाँ यहाँ पे मिरर्स क्रिएट करें, ठीक है। But again it is a very costly kind of thing, okay, but जिससे यस डेफिनेटली solar radiation कम हो सकते हैं, global warming भी हम ट्रैप कर सकते हैं, तो इसको कहते हैं space based reflection and obstruction. Next है Stratospheric aerosol Injection. तो अब देखो propose method to introduce aerosol into the stratosphere. तो स्ट्रेटोस्फीयर में हम सीधा aerosol से ऐसा कुछ क्रिएट करेंगे एंड जिससे अगेन देखो है ना ये प्लानिटरी Albedo बढ़ाएगा। मतलब सबसे ऊपर हमने देखा एक तो सोलर मिररिंग करो, या वो भी हम डायरेक्ट एक्सोस्फीयर में वगैरह में ही करेंगे, या सेकंड स्ट्रेटोस्फीयर पे अब हम आते हैं, तो स्ट्रेटोस्फीयर पे ये एक मेथड काफ़ी वन ऑफ the important मानी जा रही है कि जो है ये Stratospheric aerosol layer, जिससे क्या होगा कूलिंग इफेक्ट होगा एंड अगेन Albedo ऊपर के ऊपर ही बढ़ेगा, मतलब यहाँ से ऊपर। इसमें क्लाउड का कोई रिलेशन नहीं, क्लाउड is different thing. जो क्लाउड हम ज़्यादातर देखेंगे तो ट्रोपोपॉज या लोअर स्ट्रेटोस्फीयर तक देखेंगे। अभी जो हम बात कर रहे हैं ओजोन के आसपास या ओजोन के ऊपर की तरफ, यहाँ पे हम क्या करें Stratospheric aerosol layer क्रिएट करेंगे, जिससे ऊपर के ऊपर ही रिफ्लेक्शन बेसिकली होगा।
ठीक है, जिसमें सल्फेट पार्टिकल्स हो गए। देखो इसमें पार्टिकल भी पूछे जा सकते कि कौन सा गैस यूज़ होगा या कौन से पार्टिकल्स यूज़ हो गए। तो sulphate particles reflect about 1% of sunlight, ऐसा कुछ हम क्रिएट करेंगे, राइट, जिससे डिफरेंट जेट प्लेन्स वगैरह होते हैं उनके थ्रू हम इसको इंजेक्ट यहाँ पे कर सकते हैं जो ज़्यादा सनलाइट रिफ्लेक्ट करेगा। तो stratospheric aerosol injection is one of the again method for the solar radiation management. Next है Enhancing Albedo क्या है। अब क्लाउड्स और लैंड मोर रिफ्लेक्टिव करने होंगे और जिससे क्या है हमें एल्बेडो एनहांस करना है। तो जिसमें और भी कुछ मेथड्स आ सकती है कि जैसे हमने क्लाउड का कहा, इवन Stratospheric Aerosol Injection कहा, फिर सरफेस पे भी अगर जितना वाइटनिंग करेंगे हम, जैसे बिल्डिंग्स को भी वाइट कलर्स मोस्टली देते हैं तो वो वाइट कलर ज़्यादा रिफ्लेक्ट करता है। तो ये अलग अलग मेथड्स यहाँ पे यूज़ किए जाएंगे, whitest of the white different colours use किए जाएंगे, जिससे ऑब्वियसली हम देख सकते हैं कि एल्बेडो इंक्रीज होने के चांसेस हैं। तो देख सकते हैं आप सोलर रिफ्लेक्शन में हमने क्या देखा, देखो सल्फर aerosol फ्रॉम वोल्केनो भी क्रिएट किया जा सकता है, जैसे एयरक्राफ्ट्स वगैरह होता है, एरोसोल्स हम क्रिएट करें। Wrapping glaciers in the high albedo, जैसे हम कह रहे हैं ना कि स्नो कवर्ड जो है जितना फ्रेश रहेगा, जितना वाइटिश रहेगा, उतना वो रिफ्लेक्शन बढ़ाते जाएगा। High albedo roads and rooftop भी बनाए जाएंगे कि जैसे रोड वगैरह होता है, रूफटॉप होता है, वो हाई एल्बेडो रखे, मतलब वाइटिश कलर में रखे या ऐसे कुछ कलर्स उसमें दे हम जो वाइटेस्ट ऑफ the white हो, जो ज़्यादा से ज़्यादा रिफ्लेक्शन कर पाए और जिससे कूलिंग एक बन सकता है। Then white and clouds, clouds को भी वाइटिश जितना हो सकता है हम उतना बनाने की कोशिश करेंगे। Then उसके बाद जेनेटिक इंजीनियरिंग रिफ्लेक्टिंग क्रॉप्स, ऐसे कुछ जेनेटिक इंजीनियरिंग करके हम ऐसे कुछ क्रॉप्स बनाएंगे कि जो क्रॉप्स ज़्यादा से ज़्यादा एल्बेडो बनाते हैं या रिफ्लेक्शन मेंटेन करते हैं। Genetic engineering of reflective crops increase surface albedo, तो ऐसे क्रॉप्स भी हम यहाँ पे लगे। तो there are lot of methods की जो रिफ्लेक्शन बढ़ा सकते हैं, तो उसमें से ये कुछ मेथड्स थे। चलो तो नेक्स्ट देखते हैं passive day time radiative cooling क्या है, and another is ground level albedo modification, जो अभी हमने थोड़ी देर पहले ही देखा है। देखो एनहांस क्लाउड एल्बेडो होगा, सोलर रिफ्लेक्टर्स हो गए, इवन पीनाटुबो इफेक्ट, मतलब जो बलून्स वगैरह होते हैं उससे भी हम रिफ्लेक्शन कुछ ऐसे सल्फेट इंजेक्ट करेंगे जिससे है ना रिफ्लेक्शन यहाँ पे बढ़ेगा। तो ये पीनाटुबो इफेक्ट भी आज देख लेना। तो पीनाटुबो is basically है ना वोल्केनिक रीजन, और जैसे वोल्केनो भी क्या टेम्परेचर डिक्रीज कर सकता है कुछ पीरियड के लिए कुछ पॉइंट्स में, तो डेफिनेटली क्योंकि वोल्केनो में भी क्लाउड्स बनते हैं, सल्फर डाइऑक्साइड होगा, कार्बन डाइऑक्साइड ये इमिट होता है, इवन वाटर वेपर्स भी इमिट होता है, तो उससे क्लाउड जब बनते हैं तो वहाँ पे सनलाइट ब्लॉक हो जाती है, राइट, और फिर थोड़ा सा कूलिंग वहाँ पे देखा जा सकता है। So these are some of the methods.
जैसे अब एल्बेडो भी कहाँ पे ज़्यादा होता है, तो जितना वाइटिश होगा देखो वहाँ पे 100% रिफ्लेक्शन बढ़ेगा, जितना ब्लैक होगा उतना ज़्यादा यस एब्जॉर्प्शन बढ़ता है। तो जितना रिफ्लेक्शन उसी को हम कहते हैं एल्बेडो मैक्सिमम, है ना। यहाँ पे एल्बेडो मैक्स जितना रिफ्लेक्शन है, एंड यहाँ पे लीस्ट एकदम कम, सबसे कम जहाँ पे एब्जॉर्ब होगा मतलब वो यस एल्बेडो रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा है, इतना याद रखें। सो इसी प्रकार से हम देख रहे हैं वाइट रूफ ब्लैक रूफ में आप देख सकते हो ऑलमोस्ट देखो यहाँ पे reflects up to 90% of sunlight और यहाँ पे सिर्फ 20% ही रिफ्लेक्ट करते हैं, मतलब बाकी एब्जॉर्ब हो जाते हैं। इसलिए तो रूफटॉप हमें कैसे रखने चाहिए, थोड़े से वाइटिश कलर में रखने चाहिए, और जिससे डेफिनेटली अगर आप अंदर देखेंगे हम जो एसी है, रेफ्रिजरेटर्स है, या फिर एसी हम मोस्टली कहें या कूलिंग जो भी एजेंट्स हैं वो हम शायद कम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, और जिससे अगेन पावर जनरेशन कम होगा, ये सब इंटरलिंक हम कह सकते हैं, ठीक है। तो हाई एल्बेडो पेंट भी आजकल आता है, तो वो भी पेंट हम यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, जिससे एसी का यूज़ एनीवे कम होगा, क्योंकि अंदर वार्मिंग नहीं होगा तो फिर उतना ज़्यादा एसी की यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, because obviously AC अगर यूज़ कर रहे हो तो उतनी ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी चलेगी, जितनी इलेक्ट्रिसिटी उतना ऑब्वियसली कोल जो होगा वो ज़्यादा यूज़ होगा, कोल ज़्यादा यूज़ होगा तो फिर अगेन global warming ही एक प्रकार से बढ़ेगा, क्योंकि CO2 बढ़ते जाएगा। इसलिए CO2 कम करना है, रिफ्लेक्शन बढ़ाना है, तो this is one of the best solution. Then उसके बाद PDRC, अब ये डायरेक्टली तो IPCC के रिपोर्ट में उन्होंने जो मेथड्स बताए उसमें तो इंक्लूड नहीं किया है, बट तभी भी इसको कंसिडर किया जाता है कि it is one of the potential method in this reflection, या फिर हम सोलर इंजीनियरिंग हम उसको कह सकते हैं। तो PDRC क्या है देखो, तो इसमें <clears throat> जो अभी हमने देखा passive day time radiative cooling, passive day time radiative cooling, तो इसमें क्या होगा कि वही है कि ऐसे कुछ पेंट्स रखे या ऐसा कुछ हम मटेरियल्स यहाँ पे जनरेट करें रूफटॉप पे, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा सनलाइट का रिफ्लेक्शन होगा। तो स्पेस सोलर सेल कूलिंग होगा, या फिर वाटर रिमूविंग कुछ टेक्नोलॉजी होगी, कंटिन्यूस जनरेशन इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन होगी। तो ऐसे अलग अलग मेथड्स यहाँ यूज़ करेंगे जो रूफटॉप से यस रिफ्लेक्शन मतलब सोलर रिफ्लेक्शन वो है वो मेंटेन करे, है ना। मतलब कलर्ड कोटिंग होगा, then thermal emittance होगा, selective and angles different maintain किए जाएंगे। तो ऐसे अलग अलग मेथड्स यहाँ पे आप बाद में पॉज करके देख लेना जो PDRC में यूज़ किए जाते हैं, passive day time radiative cooling. Okay, next है ग्लेशियर स्टेबलाइजेशन, जिसमें आप देख सकते हो blocking the flow of ever warming ocean water at a distance, allowing it more time to mix with the cooler water around the glacier. मतलब ऑब्वियसली क्या होता है कि देखो जैसे आप अटलांटिक ओशन देख रहे हो या कहीं पे देख रहे हो, तो इक्वेटर से जो वार्म वाटर है वो कहीं ना कहीं टूवर्ड जो अंटार्कटिक का पार्ट है वहाँ पे अपवेलिंग डाउनवेलिंग चलते रहता है, मतलब वहाँ पे भी एक साइकिल एक जनरेटेड होती है, राइट। तो ठीक है, अब पहले जो हम वाटर देख रहे हैं या जब उतना global warming नहीं था तो वहाँ से अगर अप डाउनवेलिंग होके वाटर यहाँ पे अंटार्कटिक के पास अपवेल भी हो रहा है, भी वो इतना ज़्यादा वार्म नहीं था कि जिससे ये ग्लेशियर्स मेल्ट हो, एक जनरल नॉर्मल साइकिल चल रही थी। बट अभी वही water due to global warming अब मोर वार्मर होते जा रहा है और जहाँ पे अपवेलिंग हो रहा है वहाँ पे हमें क्या दिख रहा है, यस, अब एनहांस हो चुका है या ग्लेशियर जो है वो ज़्यादा रिट्रीट करने लगे या मोर वार्मिंग की वजह से हम देख रहे हैं कि अंटार्कटिका या आर्टिक में भी जो आइस कैप्स है वो मेल्ट होते जा रहे हैं, डिटैच होके मेल्ट होते जा रहे हैं। तो अब इसको कैसे कम करें, तो उनका कहना है कि यहीं पे हम कुछ ऐसा मॉडिफिकेशन करें, इसमें हम कूल वाटर इंजेक्ट करें, जहाँ पे ये अपवेलिंग हो रहा है वहाँ पे कूल वाटर को हम इंजेक्ट करें, जिससे क्या होगा, ग्लेशियल स्टेबलाइजेशन होगा, तो जो ग्लेशियल रिट्रीट होते जा रहे हैं वो कहीं ना कहीं स्टेबलाइज हो जाएंगे। Okay, so blocking the flow ever warming, मतलब यही फ्लो जो है वो आइदर ब्लॉक करो या उसको कूल करो, ऐसी एक मेथड को कहते हैं हम ग्लेशियर स्टेबलाइजेशन। ओके, जिससे ये वार्म वाटर जो करंट्स है वो यहाँ अफेक्ट ना करे, उसको मेल्ट ना होने दे। So that is the method. और अभी आप रिसेंटली जानते हो कि रॉनी आइस शेल्फ होगा, A76 ice shelf होगा, इवन अमेरी नाम से यहाँ पे एक आइस शेल्फ है। ओके, ये अमेरी आइस शेल्फ है, देखो रॉज आइस शेल्फ है। तो यहाँ पे काफ़ी सारे आइस शेल्फ रिसेंटली मतलब डिटैच हुए और इवन मेल्ट भी हुए, तो इसलिए वो हमें देखना होगा, राइट। थ्वाइट्स भी ग्लेशियर होगा, जिसको डूम्सडे ग्लेशियर भी कहते हैं, थ्वाइट्स नाम से ग्लेशियर आता है, मतलब बहुत बड़ा part, chunk of this ice cap वो detach from this part. Okay, वो ज़रूर देख लेना। नेक्स्ट है अब ओशन geoengineering, जिसमें देखो क्या क्या टाइप है, ओशन लाइमिंग, ओशन फर्टिलाइजेशन या जिसको ओशन अल्कलिटी एनहांसमेंट, मतलब बेसिकली ये दो तीन चीज़ें एक ही है। ओशन की अल्कलिटी बढ़ाना है हमें, एंड ओशन में लाइमस्टोन कंटेंट्स इंक्रीज करो, उसको फर्टिलाइज करो लाइम से, सो that वो CO2 को सिंक कर पाए। तो इसकी रिएक्शन, लाइमस्टोन की रिएक्शन हम कार्बन से करेंगे, calcium carbonate, carbonated water increase करने की कोशिश करेंगे, जिससे CO2 जो environment में है वो सिक्वेस्ट्रेट हो जाए। वो आगे देखेंगे हम। आयन फर्टिलाइजेशन है, सबमरीन फॉरेस्ट, ये और भी दो मेथड्स है। जैसे आप 2023 में देखो, increasing the alkalinity of the ocean by adding lime. काफ़ी स्टूडेंट्स को ये निगेटिव स्टेटमेंट लगा था, बट हाँ, लाइम एडिंग किया जाता है, लाइम ऐड करके हम अल्कलिनिटी जो है, ओशन फर्टिलाइजेशन जो है वो बढ़ाएंगे तो CO2 definitely कम होगा। मतलब क्या ये कार्बन कैप्चर की मेथड है? यस है, मेथड तो है। इसके निगेटिव भी कुछ है, बट वही है कि मैंने वही बताया आपको, लिमिट में अगर इन चीज़ों को हम करें तो वो बेनिफिशियल भी हो सकती है। बट अगर वही है कि अपार्ट फ्रॉम the, मतलब ज़्यादा लिमिट से अगर ज़्यादा हम लाइम ऐड कर दें तो वो पूरी इकोसिस्टम को डैमेज भी कर सकता है। एनीवेज, बट हाँ, तीनों भी सही थे, वो भी सेकंड स्टेटमेंट मैंने आपको बता दिया। तो इसमें देखो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यूज़ किया जाता है और जिसको हम लाइम कहते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ये भी कंपोजिशन याद रखो, केमिकल कंपोजिशन।
And this has been report to lower ocean acidity, इससे ओशन की एसिडिटी कम होगी ना कि बढ़ेगी। And which reduces the pressure on the marine life such as oyster absorb CO2 also, क्योंकि जो CO2 बढ़ने से है ना एसिडिटी कहीं ना कहीं बढ़ रही थी, वो यहाँ पे कम हो रही है because lime उसको काउंटर कर रहा है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड उसको काउंटर कर रहा है, right. And it raise the water's pH also, मतलब जो एसिडिक होना मतलब क्या है, 7 से नीचे जाना, तो जो एसिडिक हुआ था वो अब हम क्या कर रहे हैं, उसको रेज कर रहे हैं 7+ पे लेके जाने की कोशिश करेंगे, या 7 और 7+ लेके जाने की कोशिश करेंगे। तो याद रखना ओशन लाइमिंग, ओशन फर्टिलाइजेशन ये एसिडिक नहीं अल्कलाइन बनाता है। एसिडिक मतलब ना जहाँ पे 7 से पीएच कम जाएगा तो एसिडिक हो गया, 7 से आगे जाएगा तो हम कह रहे हैं बेसिक लेवल पे जा रहा है। तो basically it is enhancing as a basic one, liming हम कर रहे हैं। और जिससे क्या होगा, देखो यहाँ पे CO2 जो कैप्चर करने की कैपेसिटी वो बढ़ जाएगी। ओके, तो CO2 capture यहाँ पे इंक्रीज होगा, form a calcium bicarbonate as a bicarbonate deposits in mollusc shell. तो यही बाइकार्बोनेट क्या हो गया, जो अल्कलाइन है या जो हम बेसिक नेचर में कह रहे हैं लाइम पैटर्न में है, वो सब आपका बॉटम में जाके यहाँ पे क्या होगा, सिक्वेस्ट्रेट हो जाएगा। तो आप देख सकते हो इस कार्बोनेटेड आयंस, बाइकार्बोनेट जो हमने अभी देखा, abundant healthy corals, mollusc and other marine, इनके लिए वो बेनिफिशियल होगा। तो फिर स्मॉलर मरीन जो जैसे हम कहते हैं ना कोरल्स में भी देखो कैल्शियम कार्बोनेट सिक्रेट होता है, लाइम सिक्रेट होता है, और वही CO2 sink के लिए बहुत मदद करता है, वो नेचुरली हो रहा है। तो उसी चीज़ को हम एक प्रकार से एनहांस कर रहे हैं, okay, by ocean liming and ocean fertilization. तो you can see this कि लाइमस्टोन हम यहाँ पे लेके आ रहे हैं, लाइम जो है तो वो हम अब क्या कर रहे हैं, ओशन लाइमिंग, दिख रहा है सबको, इसको हम ओशन लाइमिंग करके फिर अब इससे फ़ायदा क्या हुआ देखो, तो alkaline solution into sea water हमने पेनिट्रेट कर दिया, और उसके बाद देखो ocean carbon uptake increase and acidity decreases, मतलब ओशन एसिडिटी फिर इससे कम होगी, ओशन अल्कलाइजेशन बढ़ेगा। और यही जो डिफरेंट फाउना यहाँ पे है, फ्लोरा है मरीन में, तो उनको उसका बेनिफिट मिलेगा। एंड एक प्रकार से कार्बन स्टोरेज भी हमारा बढ़ते जा रहा है। It is one of the definitely method, ocean liming is the best method. Ocean alkalinity enhancement, इसको नोट करके रखना, ओशन अल्कलिनिटी एनहांसमेंट, जिससे CO2 yes definitely हम atmosphere से डिक्रीज कर सकते हैं। नेक्स्ट आयन फर्टिलाइजेशन देखो, आयन सल्फेट्स भी डाले जाता है, ये अभी तक पूछा नहीं गया बट पूछ सकते। देखो आयन सल्फेट्स यूज करेंगे iron poor areas of the ocean surface to stimulate phytoplankton production, जिसमें बढ़ेगा, intent to enhance biological productivity, मतलब एक प्रकार से हम फर्टिलाइज कर रहे हैं। फर्टिलाइजर का नाम ही क्या, मतलब फर्टिलाइजर का मीनिंग ही क्या है, आयन फर्टिलाइजेशन, मतलब it is a kind of positive concept है ना। तो जिसमें हम फर्टिलाइजेशन कर रहे हैं, मतलब जिससे वहाँ के प्लांट की ग्रोथ बढ़ा रहे हैं हम, और वो बढ़ेगी मतलब क्या है, वहाँ पे ऑब्वियसली अगर प्लांट्स बढ़ गए, कोरल्स बढ़ गए, प्लैंक्टन्स बढ़ गए, तो ऑब्वियसली CO2 sink बढ़ेगा।
ओके, तो देखो हमने फर्टिलाइज किया, जो पहले कम थे वो अब बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं, डिफरेंट फाइटोप्लैंक्टन्स, जिससे फिर क्या हो गया, अगेन सनलाइट और CO2 वो इनटेक करेंगे, एंड ऑब्वियसली CO2 अगर इनटेक हो रहा है तो that will be beneficial. Okay, again global warming के लिए इस ये एक बहुत अच्छा एक सोल्यूशन हो सकता है। तो large algal blooms can be created by supplying iron to iron deficient ocean waters and this blooms can nourish other organism also. So you can see this. तो न्यूट्रिएंट आयरन सल्फेट्स हम ऐड कर दिया, उसके बाद ओशन कार्बन इनटेक मतलब basically nutrient cause growth in phytoplankton, ये second stage, and carbon capture बढ़ा, ये तीसरा फेज, और उसके बाद जो बायोमास वगैरह है carbonate carbon to sea floor, मतलब वही है कि जो डिकम्पोज मटेरियल है वो डेप्थ में जाएगा एंड वो एक प्रकार से सिक्वेस्ट्रेट कर चुका है जो भी CO2 है उसको। तो इसको कहते हैं ocean fertilization by iron sulphate. Last है देखो सबमरीन फॉरेस्ट। सबमरीन फॉरेस्ट मतलब वही कि फॉरेस्ट को एनहांस करो, जैसे हम अफॉरेस्टेशन करते हैं उसी प्रकार से सबमरीन में फॉरेस्ट इन्हांस करें। जैसे kelp forest is one of the best, जैसे वीड में कहते हैं हम उसको, इस सी वीड को हम बढ़ाएंगे केल्प फॉरेस्ट कहते हैं, जो CO2 sink काफ़ी अच्छे से कर पाता है। और इसी को हम कहते हैं ब्लू कार्बन। ब्लू कार्बन मतलब जो ओशन में CO2 sink होता है या ओशन में जो CO2 sequestrate होता है उसको हम कहते हैं ब्लू कार्बन। ओके, जैसे ग्रीन कार्बन मतलब जो टेरेस्ट्रियल हमारे ज़मीन पे जो फॉरेस्ट है वो जो सिक्वेस्ट्रेट करता है CO2 लेता है तो उसको हम कहते हैं ग्रीन कार्बन। तो वैसे इसी प्रकार से ये ब्लू कार्बन है, इसको हम कहते हैं मरीन geoengineering. तो देख लेना फोटोसिंथेसिस बढ़ेगा, CO2 intake भी बढ़ेगा, और फिर यहाँ पे CO2 capture देखो इस प्रकार से ये केल्प बायोमास कर पा रहा है। और इसके बेनिफिट्स भी है, मतलब not only for flora and fauna of marine ecosystem but हम भी इसको कंज्यूम कर सकते हैं, जो काफ़ी न्यूट्रिशनल वैल्यूज इसमें होती है, डिटॉक्सिकेशन होता है, डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए भी अच्छा माना जाता है, एंटीऑक्सीडेंट भी होता है, थायराइड के लिए भी अच्छा माना जाता है, विटामिन के का भी सोर्स है, इवन स्ट्रेस रिलीफ है, है ना, तो इसके लिए भी एक इंपॉर्टेंट माना जाता है। मतलब ये केल्प के कुछ बेनिफिट्स है, ठीक है। उसके बाद है देखो केमिकल, जो इस सभी geoengineering में क्या क्या केमिकल्स यूज़ किए जा सकते हैं। तो यहाँ पर रैंडमली upsc कुछ भी दूसरा कुछ केमिकल डाल देगा, बस याद रखें कि सल्फर डाइऑक्साइड जो अभी हमने एरोसोल्स में देखा, Stratospheric aerosol Injection में हम देखा सल्फेट्स यूज़ किए जाते हैं, सल्फर डाइऑक्साइड जो बेनिफिशियल होगा यहाँ पे, राइट। कार्बन सल्फाइड से हाइड्रोजन सल्फाइड, सल्फ्यूरिक एसिड है and dimethyl sulphide, even iron sulphate भी, है ना। अभी हमने जो देखा iron sulphates also, okay, iron sulphate, ठीक है। तो ये कुछ केमिकल्स है जो बस एज अ फैक्चुअल आपको रीड करने ही होंगे कि हाँ ये केमिकल्स geoengineering में यूज़ किए जाता है, इंक्लूडिंग आयरन सल्फेट।
तो और एक टेक्नोलॉजी है कि जैसे हमने केल्प फॉरेस्ट देखा, वैसे ही बायोरॉक टेक्नोलॉजी भी एक geoengineering की टेक्नोलॉजी है। और एक क्वेश्चन है देखो यहाँ पे geoengineering बेस्ट, और वो है बायोरॉक। मतलब क्या होगा कि यहाँ पे जो हम आर्टिफिशियली ऐसे रॉक क्रिएट करेंगे कि जहाँ पे restoration of damage coral reef हो सकता है। तो देखो ऐसे जो एरियाज जहाँ पे कोरल्स ऑलरेडी मतलब ख़राब हो चुके हैं या फिर कोरल ब्लीचिंग हुआ है, तो ऐसा आर्टिफिशियली हम रॉक सिस्टम में क्रिएट करेंगे जहाँ पे ये कोरल ग्रो हो सकता है। तो इसको क्या कहते हैं, biorock technology, restoration of damage coral reefs, है ना। तो ये भी एक प्रकार से मरीन geoengineering हम कह सकते हैं, उसी के रिलेटेड मेथड है। और जिससे क्या होगा, ऑब्वियसली कोरल अगर हम सस्टेन कर पा रहे हैं, उनको प्रोटेक्शन दे पा रहे हैं, तो जितने कोरल्स बढ़ेंगे उतना अगेन CO2 sink होगा, क्योंकि ये भी तो फोटोसिंथेसिस कर रहे हैं और उसमें CO2 sink होगा। तो चलो आज हमने क्या देखा, CO2 removal के मेथड्स, solar radiation के methods, ocean geoengineering and chemical कौन से यूज़ होता है। उसमें CO2 removal में हमने क्या देखा, biochar, bioenergy with carbon capture and storage, direct air जो डायरेक्ट इंडस्ट्री से एयर कैप्चर एंड कार्बन को अंदर स्टोरेज करेंगे डीप सलाइन में, Mineral Storage हमने देखा। उसके बाद Enhance weathering जिसमें बसाल्ट वगैरह जो हमने देखा उसको कैसे सिक्वेस्ट्रेट करें बसाल्ट के साथ एंड सिलिकेट्स के साथ ओशन में। उसके बाद solar radiation में हमने काफ़ी सारे मेथड्स देखी, जैसे मरीन क्लाउड ब्राइटनिंग कैसे करें जिससे रिफ्लेक्शन बढ़ेगा, mirror in a space, stratospheric aerosol injection जो हमने सल्फेट्स वगैरह देखा स्ट्रेटोस्फीयर में हम पेनिट्रेट करेंगे सो that reflection बढ़ा रहे हैं। ग्लेशियर स्टेबलाइजेशन हमने देखा कहाँ पे करने की जरूरत है। Cirrus cloud thinning is the most important, ये भी अभी हम कर ही रहे हैं, है ना। तो सीरस क्लाउड थिनिंग ये इंपॉर्टेंट है, इस पर क्वेश्चन भी देखा हमने। Enhancing Albedo लाइक हमने देखा passive day time radiative cooling या ऐसे कुछ सर्फेसेस हम क्रिएट करेंगे, geoengineering करेंगे कि जिससे एनहांस हो जाए Albedo. एंड स्पेस रिफ्लेक्टर ये काफ़ी कॉस्टली है बट आगे चल के देखा जाएगा ये इंप्लीमेंट कैसे होगी। उसके बाद देखो ओशन में हमने देखा ocean liming, ocean fertilization, ocean alkalinity enhancement, ion fertilization है, सबमरीन फॉरेस्ट। तो ये सारी मेथड्स हमने देखी है, तो प्लीज़ इसको अच्छे से एटलीस्ट ये फ्लो चार्ट तो भी सबको यस कहीं ना कहीं देख के जाना है एग्जाम से पहले। बाकी सब इसमें अभी देखो 10 मार्च को सुबह 11 बजे और शाम को 5 बजे एक UCSC exam होने वाली है, Unacademy civil service championship test होगी, जिसमें ऑलमोस्ट अप टू 90% तक स्कॉलरशिप होगा एंड बाकी एक्साइटिंग प्राइजेस है। तो ज़रूर इस टेस्ट को एनरोल करो by using the code Sumit के लाइव, जो 10 मार्च संडे के दिन होगी सुबह 11 बजे और 5 बजे। उसके बाद इसी टेस्ट में अगर आप देखोगे तो बहुत सारे स्टूडेंट एग्जाम देते हैं जिसमें आपको आपका रैंक भी समझ में आ जाएगा। And for the yes plus courses you can use the code Sumit के लाइव, जिसमें काफ़ी सारे आपको बेनिफिट एक कोर्स या बैच में ही मल्टीपल बेनिफिट्स आपको यहाँ पे मिलेगी। तो जो बैच शुरू होने जा रही है new batch, that is from the 8 March, जो फाउंडेशन बैच होगी फॉर नेक्स्ट 25 के अटेम्प्ट के लिए, तो उसमें भी आपको कोड यूज़ करना है, that is Sumit के live. And for the English medium also new batch start होने जा रही है, वो भी आप यहाँ पे एनरोल कर सकते हो। Okay, so thank you all of you, see you in the next session.